Like a bird on a tree. I'm just sitting here.
There are three types of the people. तीन प्रकार के लोग होते हैं, coward, little coward and winners. Cowards are those who never start only think. कायर वो लोग होते हैं जो कभी स्टार्टिंग नहीं करते, सिर्फ और सिर्फ सोचते हैं। And little coward are those, और लिटिल कावर्ड वो लोग होते हैं जो सोचते हैं, स्टार्ट करते हैं, बट जैसे ही पहली समस्या आती है छोड़कर भाग जाते हैं। But winners are those who think, we start and goes to the end of the success. और सफल लोग वो होते हैं, विनर्स वो होते हैं जो सोचते हैं और स्टार्ट करते हैं और अपने उस कार्य को अंत तक ले जाते हैं जब तक कि वो अपनी सफलता नहीं पा लेते। So welcome to my YouTube channel wifi success classes. Guys, मैं एक बार फिर आपके साथ एक नए वीडियो लेक्चर के साथ। गाइस, आज के इस वीडियो लेक्चर में मैं लाया हूं आपके लिए धमाकेदार यूज, ऐसा यूज जो कि आप अक्सर यूज करने में कंफ्यूज हो जाते होंगे, तो आज से नहीं होंगे आप कंफ्यूज। यह है एक ऐसा use. So let me tell you that कि आज का जो यूज है वो है use of how to. इस How to का प्रयोग कब किया जाता है और कैसे किया जाता है, प्रेजेंट में कैसे किया जाता है, पास्ट में कैसे किया जाता है और फ्यूचर के टेंस में कैसे किया जाता है। तो गाइज, ये How to का प्रयोग हम प्रेजेंट में प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस के अकॉर्डिंग करते हैं, जिसमें हिंदी में पहचान के बतौर शब्द आया करते हैं, जैसे कि कैसे किया जाता है, तो कभी आता है ना आता है, तो कभी दिया रहता है ना जानता है, ना जानती है, नहीं जानते हैं। जिसको बनाने का रूल आपके सामने लिखा है कि आपको प्रेजेंट इंडेफिनिट के रूल के अनुसार सबसे पहले सब्जेक्ट का यूज करना है और फिर आपको वर्ब। गाइस, यहां पे आप देखें वर्ब, वर्ब का मतलब है यहां पर हेल्पिंग वर्ब भी हो सकती है और साथ ही साथ मेन वर्ब भी हो सकती है, इसलिए यहां पर सिर्फ वी यानी कि वर्ब लिखी गई, ना ही वर्ब की first form, second form, third form, ऐसा कोई भी कंसेप्ट नहीं लिखा गया, क्योंकि यहां पर वर्ब की जगह पर हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब दोनों हो सकती है। और प्रेजेंट इंडेफिनिट की जो हेल्पिंग वर्ब होती है वो do does और मेन वर्ब जो होती है वो फर्स्ट फॉर्म होती है, जो आप ऑलरेडी जानते हैं। तो यहाँ पर इनका भी प्रयोग किया जा सकता है। और उसके बाद How to का प्रयोग करते हैं। फिर एक आने वाली एक ऐसी वर्ब जो कि इन्फिनिटिव होती है, जो हाउ के साथ लगती है, वो वर्ब, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होती है। गाइस ध्यान दें कि यहाँ पर सिर्फ वर्ब लिखा क्योंकि हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब दोनों हो सकती हैं, बट यहाँ पर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म क्योंकि यहाँ पर श्योरिटी है, निश्चितता है, फिर ऑब्जेक्ट, फिर एटसेट्रा। सेम वे यही जब आप पास्ट इंडेफिनिट में यूज करते हैं तो पास्ट इंडेफिनिट टेंस में हिंदी के जो शब्द हैं वो कैसे किया जाता था, न आता था, न जानता था, इस प्रकार के हिंदी शब्द आते हैं। और इसमें भी सब्जेक्ट के साथ वर्ब, यानी कि यहां पर पास्ट इंडेफिनिट के अकॉर्डिंग हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब दोनों हो सकते हैं। और फिर आपको लगाना होता है How to, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, ऑब्जेक्ट और एटसेट्रा। अगर अभी आपको डाउट्स जो है क्रिएट हो रहे हैं तो जैसे ही आप एग्जांपल्स करेंगे आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे हवा में फुर, fly in the sky. So guys see, देखिएगा यहाँ पर कि वर्ब के में आपकी हेल्पिंग वर्ब भी हो सकती है और मेन वर्ब भी। और हेल्पिंग वर्ब में आप देखते हैं कि डिड होती है पास्ट इंडेफिनिट की और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म भी होती है, और जब अफर्मेटिव होता है तो वर्ब की सेकंड फॉर्म भी होती है। आपको सारी चीज़ें ध्यान से समझनी है, जो कि मैं अभी आपको एग्जाम्पल के थ्रू समझाने वाला हूं, इसलिए आप हमारे वीडियो को अंत तक देखें और तुरंत के तुरंत लाइक ठोकें, क्योंकि जब तक कि आप लाइक नहीं ठोकते हम इसमें कुछ लाइक करने योग्य बना भी नहीं पाते। So please like the video. So guys, ये था पास्ट इंडेफिनिट के रूल के अनुसार How to का प्रयोग करना। और उसके बाद फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस में भी कुछ ऐसा ही है, और वो ये है कि कैसे किया जाएगा, ये आएगा, या फिर ना जानता होगा ना आता होगा आए तो आपको इसी तरह से कि सब्जेक्ट फिर वर्ब की जगह पर आपको हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब दोनों ही आएंगे, उनका प्रयोग करना है। जैसे कि क्या आएगा, आपको मालूम है कि हेल्पिंग वर्ब विल और शैल दी रहती है, और इधर जो है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म दी रहती है, वो आपको यूज करना है, जो कि एग्जाम्पल से आप समझ जाएंगे। वेट और watch the video till the end, फिर How to, फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, फिर ऑब्जेक्ट, फिर etcetera. Once again I would like to revise that कि पास्ट इंडेफिनिट में इस प्रकार के हिंदी शब्द पहचान के बतौर आएंगे, जैसे कि कैसे किया जाता है, ना आता है, ना जानता है, जिसमें आपको प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस के अनुसार हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब का प्रयोग करते हुए How to और फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, तो दो दो बार वर्ब्स यहाँ पर आएंगी, का प्रयोग करना है, ऑब्जेक्ट का प्रयोग करना है, एटसेट्रा का प्रयोग करना है। इस तरह से ये रूल दिया हुआ है। Same way similarly past indefinite tense में भी आपके सामने पहचान दी है कैसे किया जाता था, ना आता था, ना जानता था, और इसमें भी पास्ट इंडेफिनिट के अनुसार सब्जेक्ट और फिर मेन वर्ब की जगह पर कभी सेकंड फॉर्म तो कभी डिड और उसके साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगाकर आपको How to का प्रयोग करना है, फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग करना है, ऑब्जेक्ट का प्रयोग करना है एंड देन लास्टली एटसेट्रा का प्रयोग करना है। और आपको याद रखना है कि इसमें वर्ब्स दो दो आने वाली हैं, दो दो वर्ब्स आएंगी। सो गाइस, फ्यूचर इंडेफिनिट में इसका प्रयोग कब करते हैं? जब आएगा, कैसे किया जाएगा, ना जानता होगा, ना आता होगा, इस प्रकार से जब हिंदी की पहचान दी हो या ऐसे सेंटेंस दिए हों जिसमें किसी कार्य के करने ना करने का एक्सपीरियंस, अनुभव और योग्यता का वर्णन किया गया हो, तब आपको How to का प्रयोग टेंस के अनुसार present indefinite tense, past indefinite tense और फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस के अनुसार उसके अकॉर्डिंग किया जाता है, जिसके सभी रूल्स आपके सामने स्पष्ट रूप से लिखे हुए हैं। So now let's start the exercises, and why exercises you could, you could understand easily and comfortably all kinds of the confusion creating in these kinds of the rule and regulations of how to. So please come to the examples, and examples are given on the board in front of you. So examples में मैंने तीन ग्रुप बनाए हैं, तीन तीन के। आप देखेंगे कि तीन ग्रुप बनाए हैं तीन तीन सेंटेंसेस के। आप देखेंगे ये क्या है, ये आपके प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है, और ये जो आपका ग्रुप बना है ये क्या है, ये आपका पास्ट इंडेफिनिट टेंस है, और लास्टली ये जो ग्रुप बना है ये आपका फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस है। तो गाइज मैं आपको बताता चलूं कि यहाँ पर ये जो तीन सेंटेंसेस यूज किए गए हैं ये एक्चुअली तीन नहीं है, ये एक ही सेंटेंस को तीन प्रकार से लिखा गया, जैसे कि यहाँ पर तीन प्रकार से पहचान आपके सामने प्रस्तुत की गई। नंबर एक ये, नंबर दो, नंबर थ्री। इसी प्रकार से ये बताया गया कि किसी एक ही बात को, किसी एक ही एक्सप्रेशन को, किसी एक ही सेंटेंस को हम तीन प्रकार से कैसे हिंदी में आपके सामने प्रस्तुत कर सकते हैं, जिसकी हम ट्रांसलेशन अंग्रेजी में एक ही प्रकार से करेंगे, और वो ये है, let me tell you that वह जानती है कि अंग्रेजी कैसे बोली जाती है। सेंटेंस को आप ऐसे भी कह सकते हैं, और इसी सेंटेंस को अगर आप चाहें उसे अंग्रेजी बोलना आती है भी कह सकते हैं, और इसी सेंटेंस को वह अंग्रेजी बोलना जानती है, वह अंग्रेजी बोलना जानती है, उसे अंग्रेजी बोलना आती है, वह जानती है अंग्रेजी कैसे बोली जाती है। इन तीनों ही सेंटेंस का एक ही ट्रांसलेशन होगा और वो होगा इस रूल के अकॉर्डिंग। और रूल कहता है कि सबसे पहले आपको सब्जेक्ट लगाना है और सब्जेक्ट है इसका शी, और उसके बाद रूल कहता है कि वर्ब लगाना है, और वर्ब है गाइस यहाँ पर जानती है, जो यहाँ पर आती है और जानती है, जिसके लिए आप लगाएंगे नो, और प्रेजेंट इंडेफिनिट के रूल के अनुसार सिंगुलर होने पर यहाँ पर एस लगेगा। अगर नेगेटिव होता, इंटेरोगेटिव होता तो गाइस यहाँ पर डू डज का भी प्रयोग होता, जो मैं आपको कुछ एग्जांपल्स में कर कर दिखाऊंगा। तो she knows, और फिर यहाँ पर आप लगाएंगे how to, how to, और फिर उसके बाद बोलना speak English, she know how to speak English. ये रहा आपका पहला सेंटेंस, तीनों का एक ही इंग्लिश सेंटेंस ट्रांसलेशन। इसी प्रकार से आप दूसरा सेंटेंस करेंगे। इसमें लोग जानते थे कैसे समस्या हल की जाती थी, या फिर लोग समस्या हल करना जानते थे, या फिर लोगों को समस्या हल करनी आती थी। तीनों ही प्रकार के सेंटेंस एक ही बात को रिफर करते हैं। दैट्स वाई इन तीनों के लिए आपको एक ही ट्रांसलेशन करनी है, और वो ये है कि पीपल, और चूंकि पास्ट है और पास्ट इंडेफिनिट के अकॉर्डिंग पास्ट में जो है वो सेकेंड फॉर्म लगती है, तो पीपल न्यू, और फिर यहाँ पे आप लगाएंगे how to, और सॉल्व हल करना की होती है सॉल्व, उसके बाद समस्या की the problem, how to solve the problem, और ये रहा आपका सेंटेंस बन गया। तो ये तीनों प्रकार के एक्सप्रेशन अंग्रेजी में एक ही प्रकार से ट्रांसलेट किए जाने हैं। सो गाइस अब हम देखते हैं कि फ्यूचर का सेंटेंस कैसे हमें जो है how to की सहायता से ट्रांसलेट करना है। वह जानती होगी कि कैसे उन्हें समझाया जाएगा, को आप चाहें ऐसे कह सकते हैं, वह उन्हें समझाना जानती होगी, उसे उन्हें समझाना आता होगा। तो गाइस उसे उन्हें समझाना आता होगा, वह उन्हें समझाना जानती होगी, वह जानती होगी कि कैसे उन्हें समझाया जाता है। तीनों बातें सेम हैं और तीनों प्रकार के सेंटेंसेस ये जो फ्यूचर के हैं वो एक ही प्रकार से बनने हैं, और वो है वह के लिए आप लगाएंगे शी, उसके साथ विल, और फिर जानना की गाइस आप लिखेंगे नो, और तब आपको लगाना होगा how to, और समझाना की गाइस होती है कन्विंस, और उसके बाद आप लगाएंगे कन्विंस देम। तो गाइस यहाँ पर आप देखें कि किस प्रकार से दो वर्ब, यहाँ पर देखिए हेल्पिंग वर्ब की जरूरत पड़ी तो हेल्पिंग वर्ब लग गई, मेन वर्ब लग गई, और उसके बाद how to, फिर उसके बाद फिर आई एक बार मेन वर्ब। तो गाइस इसमें सारी चीज़ें आपको याद रखनी है। यह है फ्यूचर इंडेफिनिट के अकॉर्डिंग, फ्यूचर इंडेफिनिट के सारे रूल्स का यूज करना है, जैसा भी सिचुएशन, सिचुएशन क्रिएट हो, जैसे कि अफर्मेटिव हो तो अफर्मेटिव के अनुसार, नेगेटिव हो तो नेगेटिव के अनुसार, इंटेरोगेटिव हो तो इंटेरोगेटिव के अनुसार। वैसे ही पास्ट के टेंसेज में किया जाना है, अफर्मेटिव हो तो अफर्मेटिव, जैसा कि अफर्मेटिव था इसलिए न्यू हो गया। अगर ये नेगेटिव इंटेरोगेटिव होता तो इसमें हेल्पिंग वर्ब डिड का भी प्रयोग और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग एक बार और होता, और जो कि एक बार यहाँ पर हुआ था। और ये है प्रेजेंट इंडेफिनिट, क्योंकि इसमें प्रेजेंट इंडेफिनिट के सारे रूल एंड रेगुलेशंस लगने हैं, तो जरूरत पड़ने पर इसमें भी जैसे नोज किया गया वैसे इसमें भी डू डज आएगा। तो अब हम देख लेते हैं कुछ ऐसे एग्जाम्पल्स इन रूल्स के आधार पर, इन एग्जाम्पल्स की तरह कुछ एग्जाम्पल जो कि मौखिक होंगे। चलिए देखते हैं। जैसे कि हमारा ये एग्जाम्पल था, इसी की तरह हम देख लेते हैं। मैं नहीं जानता, मैं नहीं जानता कैसे साइकिल चलाई जाती है। इसी सेंटेंस को गाइस आप ऐसे भी कह सकते हैं, मैं साइकिल चलाना नहीं जानता। आप ऐसे भी कह सकते हैं, मुझे साइकिल चलानी नहीं आती। तो गाइस ये जो तीन प्रकार के सेंटेंस बोले हैं, एक्चुअली ये तीन नहीं है, एक ही सेंटेंस है और जो तीन कैटेगरी से आपके सामने प्रेजेंट की गई है, जिसको बनाने का तरीका एक ही है और वो ये है, I do not know, I don't know how to ride the cycle, I don't know how to ride the cycle. अगर यही सेंटेंस इंटेरोगेटिव का होता और प्रेजेंट का होता और आप कहते क्या आप जानते हैं, क्या आप जानते हैं कैसे अंग्रेजी पढ़ाई जाती है, इसको आप ऐसे भी कह सकते थे कि आप अंग्रेजी पढ़ाना जानते हैं, क्या आपको अंग्रेजी पढ़ानी आती है। तो गाइस इस सेंटेंस को अंग्रेजी में मैं ट्रांसलेट करता, क्या करता, do you know, do you know how to teach English. क्या वह साइंस पढ़ाना जानता है, क्या उसे साइंस पढ़ानी आती है, क्या वह जानता है साइंस कैसे पढ़ाई जाती है। Does he know how to teach science, does he know how to teach science. तो आपने देखा कि प्रेजेंट इंडेफिनिट के अकॉर्डिंग किस प्रकार से मैंने बार-बार How to का प्रयोग किया है। तो गाइस एक एक बात, एक एक बात, एक एक शब्द नोट करते रहें। और गाइस आपके दिमाग में एक क्वेश्चन आएगा और वो ये कि ये वाला वह अंग्रेजी बोलना जानती है, इस प्रकार का सेंटेंस ऐसे क्यों नहीं बनाया जा सकता। जैसे कि आपके दिमाग में आएगा कि ये she knows to speak English. आप ये जरूर सोच रहे होंगे कि इस सेंटेंस को हमें ऐसे बनाने में क्या दिक्कत है, she knows to speak English, तो दिक्कत कोई नहीं है गाइस, लेकिन ग्रामेटिकली जो ग्रामर की दृष्टि से है वो ये सही करेक्ट नहीं है, ग्रामर की दृष्टि से यही करेक्ट है, she knows how to speak English, ना कि she knows to speak English, ये ग्रामर से इनकरेक्ट है। तो गाइस प्रेजेंट इंडेफिनिट के अकॉर्डिंग How to का प्रयोग कैसे किया जाता है, मैंने कुछ एग्जाम्पल्स आपको बोल कर दिखाए। अब चलते हैं पास्ट इंडेफिनिट के कुछ एग्जाम्पल्स भी मैं आपको बोल कर दिखाता हूं। जैसे, जैसे कि मैं जानता था कि कहानियां कैसे सुनाई जाती हैं। मुझे कहानियां सुनाना आता था। मैं कहानियां सुनाना जानता था। I knew how to narrate the stories. I knew how to narrate the stories. Next example, वह चाय बनाना नहीं जानती थी। उसे चाय बनाना नहीं आता था। वह नहीं जानती थी चाय कैसे बनाई जाती थी। तो इसको अंग्रेजी में कहेंगे she did not know. She did not know. Did का यूज किया गया गाइस, क्यों? क्योंकि पास्ट इंडेफिनिट में हेल्पिंग वर्ब डिड और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म नेगेटिव और इंटेरोगेटिव होने में यूज किए जाते हैं। She did not know how to make tea, how to make coffee, how to make chapati, how to make this and that. Next example, क्या आप जानते थे? क्या आप जानते थे बाइक कैसे चलाई जाती थी? इवन चलाई जाती थी की जगह पर आप ये भी कह दें कि बाइक कैसे चलाई जाती है, तो भी आपको एक सेंटेंस ऐसे ही बनाना है। Did you know, did you know how to ride bike, did you know how to ride bike. उन्हें बात करना नहीं आती थी। वे बात करना नहीं जानते थे। वे नहीं जानते थे बात कैसे की जाती है। They did not know, they did not know how to talk at all. They did not know how to talk at all. They did not know how to talk at all. तुम मुझसे बात करना क्यों नहीं जानते थे? Why, why did you not know how to talk with me? Why did you not know how to talk with me? तुम्हें मुझसे बात करना क्यों नहीं आती थी? तुम मुझसे बात करना क्यों नहीं जानते थे? तो गाइस इतने प्यारे प्यारे सेंटेंस हैं, बेहद प्यारे। अब उतने भी प्यारे नहीं जितने प्यारे आपने सोच लिए। इन सारे सेंटेंसेस को इन रूल एंड रेगुलेशंस के द्वारा, इन एग्जाम्पल्स की तरह आपको ट्रांसलेट करना है। और गाइस जब तक कि आप इन सेंटेंसेस को ट्रांसलेट नहीं कर पाते, आप कतई भी कल्पना ना करें कि आप अंग्रेजी में पूरी बातें सामने वाले के सामने एक्सप्रेस कर पाएंगे, बिकॉज क्योंकि ये जो यूज़ है वो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। चलिए अब हम देख लेते हैं कुछ फ्यूचर में How to का प्रयोग कैसे किया जाता है। मैं जानता होऊंगा, मैं जानता होऊंगा कि कैसे लोगों को मूर्ख बनाया जाता है। I will know, I will know how to make people fool. I will know, यहाँ पर विल की जगह आप शैल भी यूज कर सकते हैं, ग्रामेटिकली शैल ही करेक्ट होता है। I shall know how to make people fool. उन्हें किताबें पढ़नी नहीं आती होंगी। They will not know how to read the books. They will not know how to read the books. क्या आप मोबाइल चलाना जानते होंगे? क्या आपको मोबाइल चलाना आता होगा? क्या आप जानते होंगे मोबाइल कैसे चलाया जाता होगा या जाता है? दोनों ही सिचुएशन में आप एक ही सेंटेंस बनाएंगे। Will you know how to operate the mobile? Will you know how to use the mobile? Will you know how to operate the mobile? आप ऑपरेट भी यूज कर सकते हैं और यूज भी यूज कर सकते हैं। तो गाइस कैसा लगा हमारा वीडियो? आई होप सो अच्छा ही लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो सबसे पहले लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें ताकि दूसरे भी उसका लाभ उठा सकें। और लाइक इसलिए ज़रूर करें ताकि हमें मोटिवेशन मिल सके और हम आपके लिए फ्री क्लासेस और भी ऑफर कर सकें। और यदि अब आप हमारे इस चैनल पर नए हों तो Subscribe करें और बेल आइकन Press करें और दूसरों तक शेयर करें ताकि दूसरे भी इसको Subscribe करके इसका एडवांटेज ले सकें। All the best.